मैं ये कोई जादू नहीं कर रहा हूँ, ये लाइव आपको करके दिखा रहा हूँ। जस्ट आपको समझना है केवल, और अपने लंग्स को आप मजबूत कर सकते हैं, लंग्स को एक्सपेंड अच्छे तरीके से कर पाएंगे। लंग्स के अंदर जो निष्क्रिय कोशिकाएं थी उन्हें हम दोबारा से एक्टिवेट कर पाएंगे। लंग्स के अंदर जो एक्सचेंज था उसे बढ़ा सकते हैं, वेंटिलेशन प्रॉपर हो सकता है। लंग्स के अंदर जो फाइब्रोसिस होता है उससे भी हम बच सकते हैं, उससे भी हम लंग्स को बचा सकते हैं। हेलो एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप? आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इस रेस्पिरेटोमीटर को, या इसे हम कहते हैं spirometer. तो स्पायरोमीट्री से जो एक्सरसाइज हम करते हैं वो कैसे करनी है और सिंपली आपको कब करनी है और इसका जो प्रोसीजर है वो कैसे होता है, देखिए, और दिन में हम कितनी बार कर सकते हैं। बहुत बड़ा कन्फ्यूजन है इसके बारे में कि हम दिन में इसे कितनी बार कर सकते हैं और इसके बेनिफिट्स क्या है। तो देखिए, ये एक ऐसा स्पायरोमेट्री एक्सरसाइज है जो हमारे लंग्स के अंदर जो उसके फैलने की जो कैपेसिटी है उसे बढ़ाता है। दूसरा, ये प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। प्रॉपर वेंटिलेशन करता है, हवा ऑक्सीजन जो है उसका अच्छे तरीके से एक्सचेंज होगा। जब लंग्स हमारे अच्छे तरीके से एक्सपेंड होंगे तो जो मृत कोशिकाएं हैं या फिर कहें कि जो निष्क्रिय कोशिकाएं हैं हमारे लंग्स की, dead physiological lungs dead spaces होते हैं, उनको ये एक्टिवेट करता है, जिस जिसकी मात्रा जो होती है वो करीबन करीबन पच्चीस फीसदी होती है, तो उन्हें भी ये एक्टिवेट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो इसे हम कितनी बार कर सकते हैं, तो सिंपल पहले ये समझ लीजिएगा कि इसे करना कैसे है। सिंपली आपको करना क्या है, सबसे पहले मैं अपनी सांस को छोड़ देता हूँ पूरी तरीके से। मैं अपने फेफड़ों के अंदर जो हवा है वो मैंने निकाल दी। अब मुझे करना क्या है, देखिए, अब मैं सांस को खींचूंगा इसे मुंह से लगा के, तो ये वॉल्स जो ऊपर जाएंगे। तो देखिए मैं कितना टाइम रोका है मैंने, मैं ये कोई जादू नहीं कर रहा हूँ, ये लाइव आपको करके दिखा रहा हूँ। जस्ट आपको समझना है केवल, और अपने लंग्स को आप मजबूत कर सकते हैं, लंग्स को एक्सपेंड अच्छे तरीके से कर पाएंगे। लंग्स के अंदर जो निष्क्रिय कोशिकाएं थी उन्हें हम दोबारा से एक्टिवेट कर पाएंगे। लंग्स के अंदर जो एक्सचेंज था उसे बढ़ा सकते हैं, वेंटिलेशन प्रॉपर हो सकता है। लंग्स के अंदर जो फाइब्रोसिस होता है उससे भी हम बच सकते हैं, उससे भी हम लंग्स को बचा सकते हैं। दूसरा, जो लंग्स में ऑक्सीजन का एक्सचेंज कम हो पाता है तो उसको भी हम बढ़ा सकते हैं। तो इसे दिन में कितनी बार करना है? दिन में देखिए हम 3 बार कर सकते हैं इसे, 5 6 6 घंटे के अंतराल से इसे हम दिन में कर सकते हैं। और इसे करने का जो तरीका होता है वो मैंने आपको बता दिया। सांस सिंपली हमें कुछ नहीं करना है, छोड़ देनी है और फिर हमें सांस खींचनी है। तो ये तीनों बॉल्स ऊपर चले जाएंगे, पहले ये जाएगा, फिर ये जाएगा, फिर ये जाएगा। किसी किसी को ये केवल चला जाएगा, किसी किसी को केवल ये चला जाएगा। तो इसमें घबराने की बात नहीं है। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे और आपकी ये जो हरी वाली बॉल है वो आपकी ऊपर तक आती जाएगी, तो ये बहुत ही अच्छा साइन है हमारे लिए और हमारे लंग्स बहुत अच्छे तरीके से एक्सपेंड हो पा रहे हैं, ठीक है। दूसरा, अब इसे हम कितनी बार कर सकते हैं दिन में? तो देखिए सिंपली आप इसे दिन में 3 बार कर सकते हैं, मतलब कि 5-5 6-6 घंटे के अंतराल से कर सकते हैं, या फिर आप अपने डॉक्टर के सलाह के साथ में अगर वो आपको दिन में 4 बार बताते हैं, 5 बार बताते हैं तो कर सकते हैं। अब आपको ये बात आती है कि आपको कैसे करनी है, कितने सेट बनाने हैं। तो देखिए जैसे मैंने अभी ये किया तो इसको आप एक बार में कम से कम 5-6 बार करें, मतलब कि ए बी सी समझिएगा। तो ए मतलब सुबह, बी मतलब कि दोपहर और सी मतलब कि शाम को। तो इसमें तीन तीन हमने वो बना दिए। अब 3 सेट हमने बनाए तो 3 सेट के अंदर हमें अलग अलग बार करना पड़ेगा ना। तो ए सेट में आपको ये कितनी बार करना है, कम से कम 4-5 बार करना है। जैसे एक बार पहले हमने इसको बॉल को ऊपर लिया, फिर छोड़ दिया, फिर हमने बॉल ऊपर ली, फिर छोड़ दी, फिर बॉल ऊपर ली, फिर छोड़ दी, फिर बॉल ऊपर ली, फिर छोड़ दी। तो ऐसे सेट बना के आप ए में कम से कम 5-6 बार कर सकते हैं दिन में। इसी तरीके से आप उसको बी सेट में फिर से आप 5-6 बार कर सकते हैं और इसको फिर से मतलब सी सेट में आप 5-6 बार कर सकते हैं। तो पूरा दिन में आप कम से कम आप कर पाएंगे 20 से 25 बार आप इसे आ, कर सकते हैं इस एक्सरसाइज को, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन पाँच छः घंटे के अंतराल से आपको ये करना है, तो इस चीज़ का आप याद रखें। दूसरा, ये spirometer आपको मिलेगा कहाँ? देखिए सिंपली इजी ट्रिक है, कहीं नहीं आपको भटकना है। मेडिकल स्टोर पर आप जाएंगे तो 300 350 के आसपास में आपको ये मिल जाएगा। हो सकता है कि रेंज कम भी हो जाए, हो सकता है कि रेंज थोड़ी बहुत ऊपर बढ़ भी जाए, क्योंकि अभी इन चीज़ों की डिमांड से तो हो सकता है कि रेट आपको थोड़ा बहुत हाई मिले। और मैं कोशिश करूंगा कि अगर पॉसिबल होगा अगर पॉसिबल होगा तो इसको मैं ऑनलाइन परचेस करने की आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा सबसे टॉप में, तो आप यहां से भी उसे खरीद सकते हैं अगर मुझे मिलेगा तो। लेकिन उसमें आपको हो सकता है, मैं कोशिश ये करूंगा कि 10 से 15% का या 20% का आपको डिस्काउंट मिल जाए, तो आपको खरीदने में आसानी होगी और आपके पैसे भी बच पाएंगे। तो मैं कोशिश ये करूँगा कि आपको इसकी जो ऑनलाइन लिंक है वो आपको इसमें प्रोवाइड करा दूँ। तो आप इसे अच्छे तरीके से कर सकते हैं, इससे हमारे लंग्स एक्सपेंड हो पाएंगे। मैंने इसके माध्यम से आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में प्रोवाइड करा दी है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें, क्योंकि ये जो वीडियो है बहुत ही लाइफ सेविंग वीडियो, हम अपने लंग्स को बचा सकते हैं और अपने साथ में हम दूसरों के लंग्स को भी बचा सकते हैं, क्योंकि जो अभी जो पेंडेमिक चल रहा है उसमें लंग्स ज़्यादा सबसे ज़्यादा डैमेज हो रहे हैं। तो अपने लंग्स को बचाना, साथ ही अपने साथ में दूसरों की भी हेल्प करना, दूसरों को लंग्स को बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसको हम घर पर कर सकते हैं। इसका नाम है spirometer. कई बार इसे हम ऑनलाइन में स्पायरोमीट्री या आप बोल सकते हैं Respirometer भी इसे आप सर्च करेंगे तो आपको देखने को ऑनलाइन मिल जाएगा। अगर आपके आसपास कोई मेडिकल स्टोर है तो वहाँ से आप खरीद सकते हैं। तो मैं कोशिश यही करूँगा कि इसकी ऑनलाइन अगर आपको लिंक है वो प्रोवाइड कराने की कोशिश करूँगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और किन लोगों को ये नहीं करना है, तो जिनको इस एक्सरसाइज को करने से आ, उनको ब्रीथलेसनेस होता है, ये चेस्ट टाइटनेस होता है, उनकी सांस फूलने लगती है या उनको कोई तकलीफ होने लगती है, तो इस एक्सरसाइज को नहीं करें। दूसरा, अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर कंसल्ट करें कि इस एक्सरसाइज को अगर हम करें या नहीं करें। जो हॉस्पिटल्स में भर्ती हैं और जो स्वस्थ व्यक्ति हैं उसे एक्सरसाइज करने में कोई दिक्कत नहीं है। स्वस्थ व्यक्ति इसको एक्सरसाइज को कर सकता है और अपने लंग्स को आसानी से एक्सपेंड कर सकता है, बढ़ा सकता है। और कोरोना के पेशेंट्स में भी विदाउट डॉक्टर कंसल्टेशन के इस एक्सरसाइज को नहीं करें, इस बात को आप याद रखें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।